Hello and welcome to our YouTube channel make the life bright. Students, आज के इस वीडियो में क्लास 10th के Geography के फर्स्ट Chapter को देखेंगे, जो कि Chapter का नेम हमारा है Resources and Development. इस Chapter को हमने दो पार्ट में डिवाइड करा है। ये हमारा फर्स्ट वीडियो है इस Chapter से रिलेटेड, और इस वीडियो में हम लोग मेनली मीनिंग देखेंगे Resources and Development का, और दूसरा टॉपिक हम लोग क्लासिफिकेशन को समझेंगे। ओके, Resources को किस किस बेसिस पर क्लासीफाई किया जाता है, डिटेल में इन दोनों टॉपिक को कवर करेंगे। ओके, और अगर आपको इस वीडियो से कुछ सीखने को मिले तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना ना भूलें। चलिए हम लोग आगे की ओर बढ़ते हैं और Resources को सबसे पहले समझते हैं कि Resources होता क्या है। Resources में यहाँ डिफाइन किया गया है technologically accessible, economically feasible and culturally acceptable can be termed as resource. पहले हम लोग नॉर्मल सा रिसोर्स का मीनिंग पहले देख लेते हैं। रिसोर्स मतलब होता है संसाधन। ओके, रिसोर्स हम किस चीज़ को कहते हैं? जो कि ह्यूमन के कामों को ईजियर बना दें। ठीक है, नॉर्मली अगर देखा जाए which can satisfied human needs. ठीक है, Resources किसको कहते हैं? जो ह्यूमन नीड्स को सेटिस्फाई करता हो। ठीक है, तो ये तो हमारा Resources हो गया। लेकिन अगर उसको डिफाइन करना हो तो हम लोग क्या लिखेंगे? तो यहाँ पर टर्म दिया गया है टेक्नोलॉजिकली एसेसिबल हो। जैसे कि आयरन ओर को हम लोग क्या करते हैं, असेस करते हैं, आयरन ओर को हम लोग निकालते हैं, तो वहाँ पर टेक्नोलॉजी का यूज होता है, तो टेक्नोलॉजी के माध्यम से उसको हम ऑब्टेंड कर सकें, तो ये हो गया टेक्नोलॉजिकली असेसेबल। सॉरी, <clears throat> दूसरा है हमारा इकोनॉमिकली फीजिबल। अब देखिए एक सिंपल सा एग्जांपल समझिए। अगर मान लेते हैं कि आयरन ओर को निकालने के क्रम में हम थोड़े से आयरन ओर को निकालने में अगर एक लाख रुपए का इन्वेस्टमेंट कर दें तो वो हमारे लिए इकोनॉमिकली फीजिबल नहीं होगा। ठीक है, इकोनॉमिकली फीजिबल कहने का मतलब है कि जी मतलब कम अमाउंट में हम ईजिली उस चीज़ को गेन कर पाएँ। ठीक है, तीसरा हमारा पॉइंट है कल्चरली एक्सेप्टेबल। कल्चरली एक्सेप्टेबल कहने का मतलब है कि अगर हम गोल्ड के बारे में बात करें तो वो कल्चर के द्वारा एक्सेप्ट किया जा चुका है कि वो एक रिसोर्स है। ठीक है, अब अगर हम बात करें कि कोई भी पत्थर को हम रिसोर्स क्यों नहीं मानते, क्योंकि वो कल्चरली एक्सेप्टेबल नहीं है। ठीक है, इसलिए हम किसी भी पत्थर को हम नॉर्मली, नॉर्मली मैं पत्थर की बात कर रहा हूँ, सारे पत्थर की बात नहीं कर रहा हूँ। ठीक है, तो ये चीज़ हो गया कल्चरली एक्सेप्टेबल। Chapter का हमारा नाम है Resources and Development, तो जाहिर सी बात है Resources and Development जो है ना वो एक दूसरे से इंटरलिंक्ड है। कैसे लिंक्ड है? तो अगर हमारा Resources ठीक ठाक है और हम उस Resources को नॉर्मली अच्छे तरीके से यूज़ कर पा रहे हैं, इकोनॉमिकली फीजिबल भी हो, टेक्नोलॉजिकली एसेसेबल भी हो और कल्चरली एक्सेप्टेबल भी हो, तो हमारा डेवलपमेंट बहुत फास्ट होगा। तो इसलिए Resources and Development करके यहाँ पर टॉपिक दिया गया है। ठीक है, आगे की ओर अगर हम बात करें तो दिया गया human being interact with nature through technology and sent, uh, create institutions to accelerate their economical development. तो जो मैं अभी कहना चाह रहा था कि Resources के माध्यम से डेवलपमेंट होता है, उसी चीज़ को यहाँ पर कहा जा रहा है कि human being interact with nature through technology, technology के माध्यम से नेचर, uh, के साथ इंटरेक्ट होता है ह्यूमन बीइंग, और क्या करता है, क्रिएट करता है institutions to accelerate their economics development. ठीक है, आई थिंक आपको ये समझ आ गया होगा। चलिए हम लोग आगे की ओर बढ़ते हैं और थोड़ा देखते हैं। देखिए यहाँ पर ये दिया गया फिजिकल इन्वायरमेंट, यहाँ पर फिजिकल इन्वायरमेंट है या फिर कहें कि नेचर। ह्यूमन बीइंग क्या है, ह्यूमन बीइंग टेक्नोलॉजी को यूज़ कर रहा है, इंस्टीट्यूशंस क्रिएट कर रहा है और फिजिकल इन्वायरमेंट से इंटरेक्ट कर रहा है, जो कि अभी हम लोग इकोनॉमिकल डेवलपमेंट के बारे में बात कर रहे थे वो यही है। ठीक है, मतलब कहने का ये है कि ह्यूमन बीइंग फिजिकल इन्वायरमेंट या फिर नेचर, अ, के साथ इंटरेक्ट करता है बाई टेक्नोलॉजिकली और इंस्टीट्यूशंस क्रिएट करता है। ठीक है, आई थिंक ये चीज़ आपको समझ आ गया होगा। आगे की ओर बढ़ते हैं। अब हम लोग मेनली बात करेंगे Classification of Resources। तो क्लासिफिकेशन किस किस बेसिस पर होगा इस चीज़ को हम लोग पह-, हम लोग पहले समझ लेते हैं और फिर उसको क्लासीफाई करेंगे एक एक करके। यहाँ दिया गया है पहला on the basis of origin. Origin मतलब कि बायोटिक्स एंड अबायोटिक्स, इसको हम लोग डिटेल में आगे देखेंगे। दूसरा है on the basis of exhaustibility, मतलब ख़त्म होगा कोई वैसा Resources जो ख़त्म हो जाएगा, कोई वैसा Resources जो ख़त्म नहीं होगा, कितना भी आप उसको यूज़ कर लीजिए, तो उसके बेसिस पे रिन्यूएबल और नॉन रिन्यूएबल। ठीक है, तीसरा है on the basis of ownership. Ownership मतलब मालिकाना अधिकार के आधार पर, किस बेसिस पर, अ, मालिकाना अधिकार के बेसिस पर अगर हम इसको बांटें तो क्या क्या है, इंडिविजुअल, मतलब कि मान लेते हैं कोई अगर पेन आपके पास है तो वो आपका इंडिविजुअल, उस पर अधिकार है। अगर हम कम्युनिटी के बारे में बात करें तो एक पार्क आप ले लीजिए, पार्क क्या है, कम्युनिटी बेस्ड, अ, क्या है, रिसोर्स है। नेशनल रिसोर्स, जितना भी रिसोर्स नेशन के अंतर्गत आता है उसको हम लोग नेशनल रिसोर्स कहेंगे। ठीक है, और इंटरनेशनल रिसोर्स, इंटरनेशनल रिसोर्स को भी हम लोग डिटेल में समझेंगे कि जो, अ, एक मतलब जैसे मान लेते हैं ये हमारा, अ, कंट्री है जो साउदर्न पार्ट है, तो इसके कुछ डिस्टेंस तक, ठीक है, कुछ नॉटिकल माइल्स तक हम लोग, हम लोगों का या फिर कंट्री का अधिकार होता है, और इससे दूर अगर चले जाइएगा तो उसका अधिकार उस पर नहीं होता। ओशियन एरियाज़ के बारे में मैं बात कर रहा हूँ। ठीक है, तो इस चीज़ के बारे में देखेंगे तो यहाँ पर क्या है, ये एरिया जो है वहाँ पर इंटरनेशनल, मतलब वहाँ पर ओनरशिप किसका होता है, इंटरनेशनल यूनाइटेड ऑर्गेनाइजेशन का अधिकार होता है। तो उस चीज़ को हम लोग डिटेल में अभी देखेंगे, ठीक है। उसके बाद फोर्थ नंबर है on the basis of status of development, ठीक है, जैसे कि पोटेंशियल हो गया, डेवलप्ड हो गया, यहाँ Stock हो जाएगा एंड Reserves हो जाएगा। इसको भी हम लोग डिटेल में देखेंगे। तो चलिए एक एक करके हम लोग आगे की ओर बढ़ते हैं और इसको डिटेल में समझने का प्रयास करते हैं। ओके, देखिए यहाँ पर मैंने एक, अ, इस तरीके से आपको रिप्रेजेंट कर दिया है। सबसे पहले रिसोर्स, रिसोर्स में क्या नेचुरल हो गया और ह्यूमन बींग्स के द्वारा क्रिएट किया गया रिसोर्स। अब नेचुरल में भी रिन्यूएबल हो गया और दूसरा क्या हो गया, नॉन रिन्यूएबल। अब रिन्यूएबल को क्लासीफाई किया गया कंटिन्यूअस और बायोलॉजिकल। इसके बारे में भी हम लोग डिटेल में देखेंगे कि रिन्यूएबल को किस तरीके से कंटिन्यूअस और बायोलॉजिकल में डिवाइड किया गया और फिर बायोलॉजिकल को भी नेचुरल, नेचुरल में क्या हो गया, वेजिटेशन और दूसरा हो गया वाइल्ड लाइफ हो गया। तो इस बेसिस पर कर दिया गया। और नॉन रिन्यूएबल में रिसाइकेबल और नॉन रिसाई, रिसाइकेबल हो गया, ठीक है, जिसको रिसाइकल कर सकते हैं वो रिसाइक्लेबल हो गया और दूसरा हो गया जो जिसको रिसाइकल नहीं कर सकते हैं, ठीक है। और ये जो ह्यूमन के द्वारा क्रिएट किया गया Resources, तो स्ट्रक्चर्स एंड इंस्टीट्यूशंस हो गया, क्वांटिटी एंड क्वालिटी हो गया, ठीक है। इसको हम लोग डिटेल में आगे की ओर बढ़ेंगे। मैंने इसको एक चार्ट के माध्यम से क्लासीफाई कर दिया यहाँ पर, जो कि आप इजीली समझ पाएँ, ठीक है। चलिए आगे की ओर बढ़ते हैं। अब यहाँ से हमारा आता है type of resources on the basis of origin. Origin के बेसिस पे हमने वहाँ देखा था क्या, ओरिजिन के बेसिस पे हमने देखा था क्या, बायोटिक्स और अबायोटिक्स के बेस, मतलब दो पार्ट में क्लासीफाई किया गया था। बायोटिक्स मतलब क्या होता है, लिविंग ऑर्गेनिज्म, ठीक है, और अबायोटिक्स नॉन लिविंग ऑर्गेनिज्म। तो यहाँ पर दिया गया है living things which are obtained from biosphere. Biosphere के द्वारा जो बायोस्फीयर मतलब जहां पर लाइफ एग्जिस्ट करता हूं, and have life is called biotics. जैसे कि अगर एग्जांपल के बारे में बात करें तो ह्यूमन बीइंग, ह्यूमन बीइंग भी तो एक क्या है, एक रिसोर्स ही है, ठीक है। हालांकि जो हम लोग पहले डेफिनेशन देखे थे उसमें हम लोग बात किए थे रिसोर्स के बारे में क्या, कि everything which satisfied our needs, human beings के नीड को जो सेटिस्फाई करे। लेकिन हम यहाँ पे क्या कह रहे हैं कि ह्यूमन बींग्स इज ऑल्सो क्या, Resources. तो ये भी तो नेचर के द्वारा एक बनाया गया रिसोर्स ही है ना, फ्लोरा एंड फौना, ठीक है। और उसके बाद अगर देखें तो फिशरीज, लाइव Stock, तो ये सब क्या है, ये सब भी एक रिसोर्स है। अब मान लेते हैं फिशिंग हम करते हैं, तो फिशिंग करने के माध्यम से वो नेचर के द्वारा प्रोवाइड किया गया एक रिसोर्स है और उससे हमारा डेवलपमेंट हो रहा है, हम उसी पर डिपेंड, मतलब अगर हम फिशरमैन हैं तो जाहिर सी बात है कम्प्लीटली मेरा डेवलपमेंट फिशिंग पर डिपेंड करता है। तो ये चीज़ हो गया बायोटिक्स, ठीक है, बायोटिक्स रिसोर्स। अब अगर अबायोटिक्स के बारे में बात करें तो things which are composed of non living things are called abiotics, मतलब जिसमें नॉन लिविंग थिंग्स आता हो, जैसे कि रॉक्स हो गया, सॉइल हो गया एंड मेटल्स हो गया, ये सब क्या हो गया। जैसे कि अभी आयरन ओर के बारे में बात किए, अगर हम बात करें गोल्ड के बारे में बात किए, तो ये सब क्या है, अबायोटिक रिसोर्स है, लेकिन हम लोग उसका भी यूटिलाइज करते हैं। हालांकि वो क्या, जैसे अगर हम Resources के बारे में बात करें तो वो हम लोग देखे थे कि टेक्नोलॉजिकली एसेसेबल हो, ठीक है, कल्चरली एक्सेप्टेबल हो, तो ये सब बस होना चाहिए, ठीक है। और ये रॉक्स के बारे में बात किए, सॉइल के बारे में बात की और मेटल्स के बारे में बात की, तो वो क्या है, अबायोटिक्स है, ठीक है। चलिए आगे की ओर बढ़ते हैं। ये चीज़ आप समझ पाए होंगे, आपको इससे रिलेटेड कोई प्रॉब्लम नहीं रहा होगा। अब देखिए यहाँ पर बायोटिक्स के बारे में बात करें तो ये आप देख पा रहे हैं लिविंग थिंग्स, और यहाँ मैंने लिख दिया नॉन लिविंग थिंग्स। अब लिविंग थिंग्स में आप देखिए तो plant, animal, bacteria, fungus, protist, protista वगैरह, ये सब क्या, या फिर आप देखिए यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म हो या मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म हो, सारे क्या बायोटिक्स के अंतर्गत ही आएंगे। नॉन लिविंग के अंतर्गत अगर बात करें तो वाटर हमारा हो गया, सॉइल हो गया, एयर हो गया, मिनरल्स हो गया, लाइट हो गया, these all are abiotics, ठीक है। It means कि नॉन लिविंग Resources, ठीक है। तो ये चीज़ आप I think समझ पाए होंगे। मैंने इसीलिए इस आ, मतलब कुछ फिगर को भी यहाँ पर मेंशन कर दिया जिससे आप इजीली समझ पाएँ, ठीक है। चलिए आगे की ओर बढ़ते हैं। सेकंड it means B है हमारा क्या, तो on the basis of exhaustibility. Exhaustibility मतलब कुछ वैसे रिसोर्स हैं जिसको हम कंटिन्यूअस जिस स्पीड में यूज़ कर रहे हैं उस स्पीड में अगर यूज़ करते रहें तो वो ख़त्म हो जाएगा, और कुछ वैसे रिसोर्स हैं जिसको हम रिन्यू करते रहेंगे और वो ख़त्म नहीं हो पाएगा, ठीक है। जैसे कि पहला हमारा है रिन्यूएबल, जिसको हम रिन्यू कर दें और वो एग्जॉस्ट ना करे, ठीक है। The resource which can be renewed by physical, chemical और mechanical process are known as renewable, ठीक है। तो जिसको हम लोग क्या फिजिकल, केमिकल और मैकेनिकल प्रोसेस से क्या कर पाए, रिन्यू कर कर पाए, वो क्या कहलाएगा, रिन्यूएबल रिसोर्स कहलाएगा। अगर नॉन रिन्यूएबल के बारे में बात करें तो this resource occur over a very long geological time. Resources which does not be recycled and get exhausted with their with their us, मतलब हम लोगों के, हम लोगों से वो क्या हो जाए, एग्जॉस्ट कर जाए। हम लोग जिस स्पीड में यूज़ कर रहे हैं, जैसे कि आप नॉर्मली समझ लीजिए, मिनरल्स आप देख लीजिए, फोसिल्स फ्यूल देख लीजिए, या फिर कोयल देख लीजिए। कोयला जो होता है, अगर आप उसको जिस स्पीड में अभी यूज़ कर रहे हैं उसी स्पीड में अगर यूज़ करते रहें तो एक समय आएगा जो जब वो एग्जॉस्ट हो जाएगा, हमारे अर्थ से बिल्कुल ख़त्म हो जाएगा। फिर उस बनेगा, लेकिन एक लॉन्ग इंटरवल ऑफ टाइम उसको बनने में लगता है। लेकिन यहाँ पर अगर देखें रिन्यूएबल रिसोर्स में देखें तो ये रिन्यू होते रहता है, जैसे कि सोलर हो गया, विंड एनर्जी हो गया, वाटर हो गया, फॉरेस्ट एंड वाइल्ड लाइफ हो गया। देखिए वाइल्ड लाइफ भी क्या है, फॉरेस्ट एंड वाइल्ड लाइफ भी अगर आप कहें, आपके दिमाग में ये भी आ रहा होगा कि sir forest and wild life भी तो नॉन रिन्यूएबल है। नहीं, ये रिन्यूएबल के अंतर्गत आएगा। देखिए अगर मान लेते हैं कि कोई आ, कुछ फॉरेस्ट है, अगर हम फॉरेस्ट को क्या कर दें, डिफॉरेस्टेशन अगर कर दें, वहाँ पर पूरे पेड़ को काट दें, लेकिन क्या करें कि उसी जगह पर उसके बीज को भी हम लोग डाल दें, तो क्या होगा कि एक सर्टेन इंटरवल ऑफ टाइम में 10 साल 15 साल में फिर वहाँ पे पेड़ वगैरह आ जाएगा, ठीक है। लेकिन अब देखिए इसका मतलब ये नहीं कि अंधाधुंध पेड़ों की कटाई कर रहे हैं, जैसे कि नॉर्मली आप देख पा रहे हैं, ऑब्जर्व करते हैं कि पेड़ बहुत धीरे धीरे कम होता चला जा रहा है, लोग वहाँ पर पेड़ों की कटाई करके खेती कर रहे हैं, पेड़ों की कटाई करके घर बना रहे हैं, बिल्डिंग बना रहे हैं। तो ये क्या है, धीरे धीरे वो भी डाउन हो रहा है। लेकिन हम इसको क्या कर सकते हैं, इसको अगर हम काट दिए हैं तो हम फिर से इसको ग्रो कर सकते हैं, मतलब बीज के माध्यम से फिर से हम नए प्लांट्स लगा सकते हैं। लेकिन नॉन रिन्यूएबल रिसोर्स में क्या है कि अगर आप कोयले को यूज़ कर दिए तो फिर से आप उसको कोयला बना नहीं सकते हैं। अगर आप पेट्रोलियम को अगर यूज़ कर दिए हैं, पेट्रोल को यूज़ कर दिए हैं, तो आप फिर उसको उसी से पेट्रोल क्रिएट नहीं कर सकते हैं। जैसे कि अगर आप गाड़ी में तेल डाल दिए, पेट्रोल डाल दिए और घूम करके एकदम स्कूल वगैरह से घूम के आए, तो क्या वो ख़त्म हो गया फ्यूल। अगर फ्यूल वो ख़त्म हो गया तो क्या फिर से आप उसको फ्यूल में चेंज कर सकते हैं? वो जल कर के धुएं के माध्यम से ख़त्म हो गया, ठीक है, तो फिर से आप उसको क्रिएट नहीं कर सकते, उसी चीज़ को क्रिएट नहीं कर सकते, इसलिए वो क्या हो गया, नॉन रिन्यूएबल रिसोर्स हो गया। आई थिंक ये चीज़ भी आपको बहुत अच्छे से क्लियर हो गया होगा। अब देखिए यहाँ पर आ, मैं कुछ फिगर भी मेंशन कर दिया हूँ। दिया गया renewable and non renewable energy sources. Renewable में सोलर हो गया, बायोमास हो गया, विंड हो गया, जियोथर्मल हो गया और हाइड्रो पावर हो गया। दीज ऑल आर रिन्यूएबल, मतलब कि इसको हम लोग रिन्यू कर सकते हैं। लेकिन नॉन रिन्यूएबल में क्या है, ऑयल। जब भी अभी मैंने पेट्रोल के बारे में बात किया, कोयले के बारे में बात किया, नेचुरल गैस भी क्या है, नॉन रिन्यूएबल है। न्यूक्लियर ये क्या है, नॉन रिन्यूएबल है, ठीक है। तो these all are non renewable. और इस साइड में जो आप देख पा रहे हैं वो क्या है, रिन्यूएबल एनर्जी है, या फिर कहें कि रिन्यूएबल रिसोर्स है। आई थिंक आपको ये समझ आ गया होगा। चलिए आगे की ओर बढ़ते हैं।
अब थर्ड हमारा जो सी है वो टाइप ऑफ रिसोर्स के बारे में अगर देखें तो on the basis of ownership, ownership के बेसिस पर देखें तो सबसे पहले हमारा इंडिविजुअल रिसोर्स आता है। जैसे कि अगर घर है तो घर आपका है, ठीक है, या फिर आपके पेरेंट्स का है, तो वो क्या है, उस पर अधिकार किसका है, उस पर मालिकाना अधिकार आपके पेरेंट्स का है, तो वो क्या हो गया, इंडिविजुअल हो गया। तो चलिए देखते हैं क्या यहाँ पर लिखा गया है। Resources which are owned privately by individual are known as individual resource. मतलब किसी एक इंडिविजुअल या फिर किसी पार्टिकुलर पर्सन के द्वारा ओन किया गया हो उसको हम लोग क्या कहेंगे, इंडिविजुअल रिसोर्स कहेंगे। आई थिंक ये चीज़ आपको समझ आया होगा। दिया गया in village people own land whereas in urban area people owns plots, houses and other property. तो ये सब क्या हो गया, ये सब these all are individual resource. अब देखिए अभी हम लोग थोड़ी देर पहले हम लोग बात किए थे किस चीज़ पे, तो देखिए मैं एक चीज़ और आपको दिखाता हूँ इसमें। जैसे इसमें हम लोग देखे थे मेटल्स वगैरह अबायोटिक्स के अंतर्गत आता है, तो मेटल्स वगैरह भी तो हम लोग परचेज करते हैं ना, जैसे गोल्ड अगर हम परचेज किए तो गोल्ड अगर परचेज किए तो वो भी इंडिविजुअल रिसोर्स के अंतर्गत आ रहा है, हालांकि वो है अबायोटिक्स। तो वहाँ पर अगर बायोटिक और अबायोटिक के बेसिस पर क्लासीफाई किया जाए तो वहाँ पर भी हम लोग क्लासीफाई कर सकते हैं, और इंडिविजुअल या फिर ओनरशिप के बेसिस पर भी क्लासीफाई करें तो गोल्ड हमारा इंडिविजुअल रिसोर्स भी आ जाएगा। वैसे नेशनल रिसोर्स भी उसको हम कह सकते हैं क्योंकि जहाँ से ये निकाला जाता है वो नेशनल रिसोर्स के अंतर्गत आएगा, लेकिन अगर हम इंडिविजुअली परचेज करते हैं तो हमारा इंडिविजुअल रिसोर्स के आ, आ, के अंतर्गत आएगा। तो ये डिपेंड करता है कि आप किस तरीके से परचेज करते हैं और क्या परचेज करते हैं, ठीक है। तो थर्ड नंबर में ये जो पॉइंट हमारे पास दिया गया वो क्या है, for example plantation, pasture land, ponds, water and wells. ये सब क्या है, पॉन्ड्स वगैरह क्या होता है, पॉन्ड्स हो सकता है कि कम्युनिटी भी हो। देखिए ये डिपेंड करता है कि आपको किस टाइप के क्वेश्चंस दिए गए हैं, ठीक है। पॉन्ड्स अगर है तो वो जाहिर सी बात है वो एक विलेज के कम्युनिटी, पूरे कम्युनिटी के द्वारा भी आ, आ, मतलब पूरे कम्युनिटी का उस पर क्या होता है, आ, मालिकाना अधिकार होता है या फिर नॉर्मली कहें अधिकार होता है, ठीक है। तो हम उसको क्या कह सकते हैं, उसको कम्युनिटी के अंतर्गत भी रख सकते हैं। नॉर्मली आप अगर एग्जांपल दो तो आप हाउस वगैरह का एग्जांपल बेस्ट दे सकते हैं, ठीक है। अगर हम लोग बात करें कम्युनिटी ऑन्ड रिसोर्स के बारे में तो resources which are accessible to all member of the community, जो पूरे मेंबर कम्युनिटी के पूरे मेंबर के द्वारा उस पर अधिकार हो तो हम उसको कम्युनिटी ओन्ड रिसोर्स कहेंगे। जैसे कि नॉर्मली अगर देखा जाए पब्लिक पार्क हो गया, ब्यूरियल ग्राउंड्स हो गया, ग्रेजिंग ग्राउंड्स हो गया, पिकनिक स्पॉट हो गया, प्ले ग्राउंड हो गया, तो these all are community owned resource, क्योंकि उस पर पूरे कम्युनिटी के जितने भी लोग हैं सबका अधिकार इक्वली होता है, ठीक है। हालांकि पहले के टाइम पर ये चीज़ नहीं होता था, अगर पब्लिकली भी अगर कोई चीज़ है तो वहाँ पर कास्ट सिस्टम के आधार पर उस कास्ट सिस्टम के बेसिस पर अधिकार दिया जाता था, तो वो अलग एक अलग टॉपिक है और ये अलग टॉपिक है, ठीक है। चलिए हम लोग आगे की ओर बढ़ते हैं। आगे हमारा इंडिविजुअल रिसोर्स, देखिए यहाँ पर इंडिविजुअल Resources का कुछ मैं एग्जांपल दे दिया हूँ। ये घर हो गया, ये मान लेते हैं यहाँ पर आप खेती वगैरह करते हैं तो ये आपका ओन लैंड है, खुद का लैंड है, तो ये हो गया आपका, ठीक है। ये आ, मान लेते हैं ये आपका इंडिविजुअल है, तो ये, ये तीनों क्या है, ये तीनों को हम लोग Individual Resources के अंतर्गत रख सकते हैं, ठीक है। अब इसके बाद अगर कम्युनिटी ओन्ड रिसोर्स के बारे में बात करें तो देखिए यहाँ पर तीन एग्जाम्पल हैं, तो ये पार्क हो गया, ये हो गया, इधर ग्रेजिंग एरिया हो गया, तो these all are क्या, कम्युनिटी ओन्ड रिसोर्स, ठीक है। तो I think ये चीज़ भी आपको बहुत अच्छे से क्लियर हो गया होगा। अब चलिए आगे की ओर बढ़ते हैं। अब टाइप सी में ही on the basis of ownership के बेसिस पर ही और भी दो आपको देखने को मिलेंगे, नेशनल रिसोर्स और इंटरनेशनल रिसोर्स। तो देखिए नेशनल रिसोर्स को पहले अच्छे से समझते हैं और उसके बाद फिर हम लोग इंटरनेशनल रिसोर्स को देखेंगे, ठीक है। दिया गया है national resources are owned by a nation और अ कंट्री, मतलब एक अगर कंट्री के अंतर्गत पूरा जो जितने भी रिसोर्स हैं this all are part of national resource, ठीक है। तो ये चीज़ तो आप समझ पा रहे हैं। अब देखिए all the minerals, water resource, forest, wild life, land within the political boundaries. Political boundaries जैसे कि इंडिया का अगर देखा जाए तो पॉलिटिकल बाउंड्रीज ये हो गया, ठीक है, जैसे कश्मीर से लेकर के कन्याकुमारी तक देख लीजिए, ठीक है। अगर आप इस साइड से ईस्ट टू वेस्ट देखना चाहते हैं तो अरुणाचल प्रदेश से लेकर के आप गुजरात तक देख लीजिए, ठीक है। तो वो पूरा उसके अंतर्गत आने वाले जितने भी Resources हैं ऑल आर नेचुरल रिसोर्स, ठीक है, ये चीज़ हो गया। अब देखिए ये तो आ, देख लिए थे forest, wild life, light within the within the political boundaries and oceanic areas up to 12 nautical miles. देखिए यहाँ पर ध्यान देना है कि अगर मान लेते हैं कि ये हमारे पास ये ओशियन वाला, क्योंकि देखिए यहाँ पर हमारा इंडियन ओशियन हो गया, इधर अरेबियन ओशियन है, तो अरेबियन ओशियन वाले पार्ट में 12 नॉटिकल माइल्स तक हमारा नेशनल रिसोर्स के अंतर्गत आता है और उसके बाद वाला जो एरिया है वो इंटरनेशनल रिसोर्स में चला जाता है। आई थिंक ये चीज़ आपको समझ आ गया होगा। 12 nautical miles it mean 22.2 kilometre, मतलब कहने का ये है कि अगर मान लेते हैं ये अरेबियन सी है या फिर ये बे ऑफ बंगाल है या फिर इंडियन ओशियन है, तो इंडियन ओशियन के आप 22.2 किलोमीटर तक अगर चले जाते हैं तो वो नेशनल रिसोर्स के अंतर्गत आता है और उसके बाद वाले जो भी एरिया है, ओशनिक एरिया जो है, वो इंटरनेशनल रिसोर्स के अंतर्गत आएगा। ठीक है, ये चीज़ हो गया। From the coastal termed as the territory, water and resource there, uh, therein belongs the, the belongs to the uh, nation. ये तो खैर हो गया। अगर एग्जांपल की बात करें तो road, canals, railway, these all are natural resources. अब हम लोग बात करते हैं इंटरनेशनल Resources के बारे में। तो दिया गया international resources are regulate by international institution, जैसे यूएनओ हो गया, यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन हो गया, ठीक है, ये एक इंटरनेशनल इंस्टीट्यूशन है और इंटरनेशनल Resources को रेगुलेट इंटरनेशनल इंस्टीट्यूशंस के द्वारा किया जाता है। The oceanic resources beyond 200 nautical mile of the exclusive economic zone. देखिए यहाँ पर थोड़ा समझना है, जैसे कि मान लेते हैं अभी मैंने आपको बताया कि 12 नॉटिकल्स तक तो ये नेशनल Resources के अंतर्गत आता है, लेकिन इसके बाद वाला जो एरिया है 200 नॉटिकल माइल तक आप अदर, जैसे यहाँ पर अब मान लेते कोई कंट्री है तो इसका भी तो कुछ अधिकार इसके एरिया में होगा ना, तो ये सब मतलब आप उसके साथ एक कोऑर्डिनेशंस बना करके आप कुछ काम अगर हो तो आप इस एरिया में कर सकते हैं। मतलब कि ये जो दिया गया है वो to the oceanic resources beyond 200 nautical mile, दो हन-, दो सौ नॉटिकल माइल के बाद वाला जो एरिया हो वो इंटरनेशनल Resources में आएगा। ठीक है, मैंने अभी थोड़ी देर पहले क्या बताया था कि अगर ये कंट्री है कोई, जैसे कि ये हमारा साउदर्न पार्ट हो गया, तो 22.2 किलोमीटर या फिर 12 नॉटिकल के बाद वाला पार्ट जो है वो इंटरनेशनल Resources है। लेकिन इंटरनेशनल Resources वो कब कहलाएगा, जब इसके आसपास में कोई कंट्री नहीं है। अगर वो कंट्री कोई है तो आप उसके बाद वाले पार्ट में जा सकते हैं, लेकिन वो जो रिसोर्स है वो उस कंट्री का रिसोर्स है। ठीक है, तो लेकिन अगर इंटरनेशनल के बारे में बात करें तो वो हो गया 200 nautical mile of the exclusive economic zone. मतलब एक एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन मतलब क्या हो गया, ये चीज़ आप थोड़ा समझ लो। जैसे नॉर्मली आप समझो मेडिटेरियन सी के बारे में बात करें तो मेडिटेरियन सी में क्या है, वहाँ से शिप वगैरह पास करते हैं तो वो क्या हो गया, एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक्स जोन नहीं, वो इंक्लूसिव इकोनॉमिक्स जोन के अंतर्गत आ गया। तो उसको छोड़ करके जो एरिया होगा वो सब इंटरनेशनल इंस्टीट्यूशंस के द्वारा रेगुलेट किया जाएगा। ठीक है, तो belongs to open ocean and no individual country can utilize this without the concerns of international institutions. तो अगर उसके बाद वाले एरिया पर अगर आपको कुछ भी करना हो तो आपको इंटरनेशनल इंस्टीट्यूशन से परमिशन लेना पड़ेगा, ठीक है। चलिए आई थिंक आपको ये समझ आ गया होगा। तो National Resources में ये आपको दिख रहा है कि हमारा ये रोड हो गया, रेलवे हो गया, ये, ये हमारा कैनल वगैरह हो गया, these all are national resources, ठीक है। अब चलिए आगे बढ़ते हैं, ये International Resources हो गया। तो International Resources वही 200 नॉटिकल माइल एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन्स के अंतर्गत जो आता है वो वाला पार्ट हो गया, ठीक है। चलिए इसके आगे देखते हैं तो हमारा हो गया टाइप ऑफ Resources, जो कि डी, डी मतलब फोर्थ क्लासिफिकेशन हम लोग देख रहे हैं। तो यहाँ पर लिखा गया on the basis of status of development potential resources के बारे में अगर बात करें तो potential resources are the resources which are found in region but have not been utilise. मतलब रीजन में वो पाया तो जाता है लेकिन हम उसको यूटिलाइज नहीं कर पा रहे हैं। नॉर्मली अगर Potential Resources के बारे में बात करें तो इसका मतलब ये होगा कि पोटेंशियल मतलब किसी रीजन में उस Resources का पोटेंशियल तो है लेकिन हम लोग बहुत अच्छे तरीके से उस चीज़ को यूटिलाइज नहीं कर पा रहे। एग्जाम्पल की अगर बात करें तो Rajasthan Gujarat has enormous potential for the development of wind and solar energy but so far these have not been developed properly. Rajasthan और गुजरात की बात करें तो उसके पास इनॉर्मस पोटेंशियल है किस चीज़ को लेकर के, तो development of wind and solar energy को लेकर के, लेकिन हम लोग 100% उसको, 100% तो खैर कोई भी Resources को यूज़ नहीं किया जा सकता है। कहने का मतलब ये है कि हम लोग उतना हमारे पास टेक्नोलॉजी नहीं है, उतना हम लोग डेवलप नहीं है कि उसको हम लोग अच्छे तरीके से यूटिलाइज कर सकें। दूसरा हमारा है डेवलप्ड रिसोर्स। डेवलप्ड रिसोर्स का मतलब हो गया कि जो डेवलप है, जो हम यूटिलाइज कर रहे हैं, लेकिन उसकी यूटिलाइजेशन, उसका यूटिलाइजेशन किस चीज़ पर डिपेंड कर रहा है, तो उसका utilization technology and level of their feasibility पर डिपेंड कर रहा है। तो यहाँ पर क्या लिखा गया है देख लेते हैं। Resources which are served and their quality and their quality and quantity have been determined for utilization. The development of resources depend on, मतलब इसका जो development, the development of resources depend on technology and level of their feasibility. अगर हम दो पॉइंट अगर यहाँ देखें तो इसमें टेक्नोलॉजी भी हमारे पास है इसको यूज़ करने का, हम लोग यूज़ भी कर रहे हैं, लेकिन उसका डेवलपमेंट अगर देखा जाए तो technology and level of feasibility पर डिपेंड करता है। चलिए आगे की ओर बढ़ते हैं। देखिए यहाँ पर फिगर दिया गया Potential Resources, तो ये सोलर हो गया, विंड हो गया, तो ये दोनों हमारा किसके अंतर्गत आता है, तो अभी हम लोग जस्ट बात किए हैं, ठीक है, जस्ट हम लोग यहाँ पर देखे हैं Potential Resources के अंतर्गत हमारा पोट-, अ, ये दोनों आ रहा है, ठीक है, तो ये चीज़ हो गया। और एक यहाँ पर जो आपको दिख रहा है कि इंडिया के बारे में अगर हम बात करें तो Developed Resources, तो इंडिया के पास क्या है, इंडिया के पास, अ, टेक्नोलॉजी है और हम लोग रिसोर्स को भी, जैसे इंडिया में हम भी हैं, वी लव इंडिया, ओके, तो, अ, टेक्नोलॉजी भी है और हम लोग यूटिलाइज भी कर रहे हैं, लेकिन यहाँ पर और डेवलपमेंट की आवश्यकता है। तो इस तरीके से मैं ये इंडिया का थोड़ा पार्ट मैं यहाँ पर दे दिया, ठीक है। चलिए आगे की ओर बढ़ते हैं और, और भी जो टाइप है उसको हम देखते हैं। तो स्टॉक एंड रिजर्व, स्टॉक देखते हैं यहाँ पर क्या लिखा गया, तो mate-, uh, materials in the environment which have the potential to satisfy human needs but human beings do not have the appropriate technology to assess this are called stock. Stock का मतलब क्या हो गया कि material in the environment which have the potential, जिसके पास पोटेंशियल तो है कि वो ह्यूमन बींग्स के नीड को सेटिस्फाई कर सके, but human being do not have the appropriate technology, लेकिन ह्यूमन बींग के पास टेक्नोलॉजी नहीं है कि उसको एसेस कर सके, ठीक है। जैसे hydrogen can be used as a rich source of energy, जाहिर सी बात है हाइड्रोजन फ्यूल का यूज़, अ, मिसाइल वगैरह में किया जाता है, रॉकेट वगैरह में किया जाता है। तो यहाँ पर वही चीज़ लिखा गया है कि hydrogen can be used as a rich source of energy but we do not have advance technology to use it. तो आप खुद सोच सकते हैं बहुत ज़्यादा कॉस्टलियर हो जाता है, मतलब कि ये टेक्नोलॉजी हमारे पास थोड़ा बहुत है लेकिन इतना बढ़िया टेक्नोलॉजी नहीं है कि उसको इकोनॉमिकली मतलब सही बनाया जा सके, ठीक है। दूसरा, आ, ये मतलब नेक्स्ट जो फोर्थ नंबर है वो क्या है, Reserves है। Reserves में क्या है, तो reserves are the subset of stock which can be put into use with the help of existing technical known how, but their use has not been started, this can be used for meeting future requirement. मतलब रिजर्व किया हुआ, रिजर्व नाम से ही आपको पता चल रहा है कि वैसा Resources, मतलब कि यहाँ पर एग्जिस्टिंग टेक्निकल मतलब टेक्नोलॉजी है हमारे पास, लेकिन उसको एक स्टॉक के रूप में रखा हुआ है कि फ्यूचर, मतलब रिजर्व करके उस स्टॉक को रखा गया है कि फ्यूचर में हम लोग यूज़ करेंगे। देखिए डिफरेंस तीनों में है, स्टॉक में भी, मतलब जो चारों हम लोग देखें सब में डिफरेंस है, स्टॉक में भी और रिजर्व में भी। इसके, इसमें हम लोग देखें कि टेक्नोलॉजी ही उतना डेवलप नहीं है जिससे हम उसको यूटिलाइज सही तरीके से कर सकें, लेकिन रिजर्व में क्या है कि टेक्नोलॉजी तो है लेकिन हम लोग फ्यूचर यूज़ के लिए उसको बचा के रखे हुए हैं। जैसे For example waters in dams, forest etcetera. जैसे डैम में जो वाटर को हम लोग स्टोर करते हैं तो जाहिर सी बात है वहाँ से हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करना होता है, तो उसको हम लोग यूज़ फर्दर यूज़ के लिए वहाँ से हम लोग मतलब फर्दर यूज़ के लिए हम लोग वाटर को क्या कर रहे हैं, Stock कर रहे हैं, ठीक है, रिजर्व कर रहे हैं। उसके बाद forest etcetera is reserve which can be used in the future, ठीक है। I think आपको ये चीज़ समझ आ गया होगा। तो यहाँ Stock एच टू ओ का एग्जाम्पल, ठीक है, वाटर का एग्जाम्पल दिया गया। No technology to use it separately as a resources, मतलब हमारे पास वाटर तो बहुत है, ठीक है, water most of the part जो है अर्थ का वो वाटर से ही कवर्ड है, लेकिन हमारे पास टेक्नोलॉजी नहीं है जिससे हम हाइड्रोजन को अलग कर सकें, ऑक्सीजन को अलग कर सकें। और अगर हम इसको सेपरेट अगर कर पाएँ बहुत अच्छे तरीके से और ईजिली, तो हाइड्रोजन को एज अ फ्यूल यूज़ कर लेंगे, और ऑक्सीजन का तो जाहिर सी बात है आपको पता ही है कि ऑक्सीजन का क्या यूज़ है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट आगे की ओर बढ़ते हैं। यहाँ पर रिजर्व दिया गया तो डैम, यहाँ पर वाटर को रिजर्व किया गया है डैम बना करके, ठीक है, तो ये फ्यूचर यूज़ के लिए हो गया। चलिए आगे की ओर बढ़ते हैं। अब Development of Resources, इस चीज़ को देखते हैं और उसके बाद एक टॉपिक और होगा और फिर इस वीडियो को हम लोग ख़त्म करेंगे। दिया गया resources have been used by human beings indiscriminately and this has led to the following major problem. देखिए अंधाधुंध Resources को यूज़ किया जा रहा है और इस कारण से हम लोग बहुत सारे प्रॉब्लम को फेस कर रहे हैं, जैसे कि ग्लोबल वार्मिंग हो गया, डिप्लेशंस ऑफ ओजोन हो गया, इन्वायरमेंट पोल्यूशन हो गया, मतलब बहुत ज़्यादा जितना हम लोगों को यूज़ करना चाहिए उससे बहुत ज़्यादा, मतलब नेचर को ध्यान में न रखते हुए यूज़ किया जा रहा है, तो इससे प्रॉब्लम तो क्रिएट होना ही है। क्या-क्या प्रॉब्लम क्रिएट हो रहा है, तो depletions of resources for satisfying the greed of few individual, ठीक है, ये हो गया। अ, दूसरा हमारा पॉइंट है accumulations of resources in few hand, मतलब कुछ हाथों में पूरा का पूरा Resources का पावर रहना, which in turn divide the society into two segment, दो पार्टों में उसको बांट दिया है। कैसे, तो एक रिच हो गए और पूरे मतलब पूरे सोसाइटी को रिच और पुअर पार्ट में डिवाइड कर दिया गया है। It has led to a global ecological crisis such as global warming, मैंने पहले ही बात किया, ओजोन लेयर डिप्लेशन हो गया, एनवायरनमेंट पोल्यूशन हो गया एंड लैंड ग्रेडेशंस। तो ये सब प्रॉब्लम हम लोगों को फेस करना पड़ रहा है। तो I think ये चीज़ भी आपको, ये बहुत ईजी टॉपिक था इसलिए मैंने जल्दी से कवर कर दिया इसको। अब इसके बाद Sustainable Development। Sustainable Development मतलब कि इन्वायरमेंट को ध्यान में रखते हुए डेवलपमेंट, और सस्टेनेबल कहने का मतलब है सब लोगों का डेवलपमेंट, ठीक है। देखिए resources planning is essential, resources का यूटिलाइजेशन है उसको एक प्लानिंग करके यूज़ करना ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट है for the sustainable existence of all form of life. Sustainable economics development means, sustainable economics development का मतलब क्या है? Development should take place without damaging the environment. इसका मतलब हो गया कि डेवलपमेंट उस तरीके से जिससे हमारा इन्वायरमेंट डैमेज ना हो, and development in the present should not compromise with the need of future generation. मतलब कि आज अगर बहुत हम लोग फास्ट डेवलप कर लिए तो ऐसा नहीं कि इसका इम्पैक्ट फ्यूचर जनरेशन पर पड़े। इन सब चीज़ों को देख करके अगर हम डेवलप कर रहे हैं तो वो क्या होगा, सस्टेनेबल डेवलपमेंट होगा। आई थिंक ये चीज़ आपको समझ आ गया होगा, ये वीडियो भी आपको अच्छा लगा होगा, जो भी मैं टॉपिक कवर किया वो आपको समझ भी आया होगा। ओके, तो देखिए अब नेक्स्ट वीडियो में हम लोग क्या-क्या कवर करेंगे, तो, अ, Rio de Janeiro earth summit 1992, इसको हम लोग नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे। एजेंडा 21 हो गया, Resources प्लानिंग के बारे में देखेंगे, रिसोर्सिंग प्लानिंग इन इंडिया हो गया, उसके बाद Resources प्लानिंग इन इंडिया वही है, और लैंड Resources, लैंड Resources में सॉइल वगैरह के बारे में पढ़ेंगे, फॉरेस्ट के बारे में पढ़ेंगे, इन सब चीज़ों के बारे में डिटेल में नेक्स्ट वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे। तो चलिए आज की इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं, हम लोग नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे आगे। ओके, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें एंड चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। ओके, गुड बाय, जय हिंद।